कैसे हैं दोस्तों आप सब? दोस्तों, धोखे से फ़िल्म बन जाने के बाद आप लोगों के मन में सबसे बड़ा डर क्या होता है कि आपकी व्हाट्सएप के माध्यम से, फेसबुक के माध्यम से, मैसेंजर के माध्यम से, डेटिंग ऐप के माध्यम से, स्नैपचैट के माध्यम से, शेयर चैट के माध्यम से अगर आपकी कोई फ़िल्म बनाई गई है, क्या वो फ़िल्म कहीं पर अपलोड की जा सकती है? क्या आपकी जो इज़्ज़त है उसकी धज्जियाँ उड़ाई जा सकती है? यह डर हर किसी के मन में होता है। पर आज जो बात आपको मैं बताने वाला हूँ वो सुनकर आप खुश हो जाएँगे। आपकी फिफ्थ देखो, परेशानी तो आपकी 90 परसेंट सौ परसेंट हमारी वीडियोस देखने से खत्म हो जाएँगी, पर जो आज की जो वीडियो है इसको देखने के बाद आपको बहुत सुकून मिलेगा। दोस्तों, आज से कम से कम ढाई महीने पहले हमने एक स्टिंग किया था मेवात के कुछ साइबर अपराधियों के खिलाफ, जो धोखे से फ़िल्म बनाकर लोगों को ब्लैकमेल करने का काम करते थे। उनकी कुछ प्राइवेट वीडियोज हमारे पास आई थी जो हमने साइबर क्राइम की टीम को दी थी। उस समय बेशक हमारी कार्रवाई पर, मतलब हमारी जो जानकारी पर कोई कार्रवाई नहीं हुई, पर कल एक कार्रवाई देखने में आई जो बहुत बड़ी है। मेवात में हरियाणा पुलिस के द्वारा एक बहुत बड़ी कार्रवाई की गई है, गुड़गांव पुलिस के द्वारा। हमने आज से ढाई तीन महीने पहले धोखे से फ़िल्म बनाने वाले एक व्यक्ति के बारे में ट्वीट करके वीडियो बनाकर गुरुग्राम पुलिस को, सोहना पुलिस को, नूह पुलिस को, मेवात पुलिस को एक जानकारी दी थी कि एक हयात नाम का व्यक्ति बहुत बड़ा फ्रॉड कर रहा है। उसके साथ सबसे बड़े फ्रॉड में जो जिम्मेदार हैं वो हैं तथाकथित जो अलग-अलग बैंक हैं उनके मैनेजर। <coughs> दोस्तों, मेरी बात को समझिएगा, किसी भी फ्रॉड का सबसे बड़ा जो आधार होता है, उसकी आधार अपन एक बिल्डिंग तैयार करते हैं तो उस बिल्डिंग की मजबूती उसकी नींव पर आधारित होती है। कोई भी बिल्डिंग तब मजबूत होती है जब उसकी नींव मजबूत होती है। तो साइबर अपराध की जो नींव है वो है fake SIM card, fake accounts. सिर्फ दो नींव है साइबर अपराध की, या तो आपके पास फर्जी सिम कार्ड हो या फिर फर्जी बैंक अकाउंट्स हो। अब इस दोनों चीजों को प्रोवाइड करवाने में सिस्टम के लोग ही शामिल होते हैं, यानी कि telecom company, TRAI, DOT, department of telecommunication, ये लोग जिनको लाइसेंस देते हैं कि भाई ये जियो का प्रोवाइडर है, ये आइडिया का है, ये एयरटेल का है, ये फला कंपनी का, ये फला कंपनी का।
ठीक है, तो वो लोग अपना फर्जी सिम कार्ड किसी को बेच रहे हैं, किसी फर्जी आदमी को किसी ओरिजिनल आदमी के नाम से। यानी कि मान लीजिए मेरा आधार कार्ड से किसी फर्जी आदमी को सिम कार्ड प्रोवाइड करवा के वो दे रहे हैं, ठीक है, मेरे डॉक्यूमेंट, और जबकि मेरे डॉक्यूमेंट से ली हुई सिम से वो फ्रॉड कर रहे हैं। अब मुझे क्या पता कि भाई मेरी नाम से कितनी सिम, देखिए वो अलग बात है कि भाई गवर्नमेंट ने कुछ ऐसी स्कीम्स दी है कि ऐसे एप्लीकेशन हैं, ऐसे प्लेटफॉर्म से आप चेक कर सकते हैं आपके नाम से कितनी सिम कार्ड फर्जी चल रही है। पर इंडिया में हर आदमी ये चेक करने के लिए मतलब नहीं कर पाता बेचारा यार। इंडिया में मतलब आदमी अपनी दो टाइम की रोजी रोटी के लिए बहुत संघर्ष कर रहा है, तो उसको क्या मतलब कि उसके नाम से कितनी फर्जी सिम कार्ड चल रहे हैं, पर चल रहे होते हैं। एक तो सिम प्रोवाइडर्स, दूसरा सबसे बड़ा, यानी कि देखिए पहली चीज आप समझ लीजिए, कोई भी इंसान फ्रॉड करता क्यों है? पैसे के लिए। अब फ्रॉड ऑनलाइन कर रहा है तो पैसा तो उसे कैश में मिलेगा नहीं, तो उसके लिए तो उसको एक बैंक अकाउंट की तो भाई जरूरत पड़ेगी ना। तो किसी भी आज की डेट में ऑनलाइन फ्रॉड, साइबर फ्रॉड करने के लिए सबसे जरूरी जो चीज है वो है बैंक अकाउंट। और हमने ढाई महीने पहले जिन लोगों के बारे में बता दें, इस पर्टिकुलर एरिया से फर्जी बैंक अकाउंट्स का धंधा चल रहा है, तो उनके ऊपर पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। तीन से चार कोटक महिंद्रा बैंक के मैनेजर रैंक के अधिकारियों को गिरफ्तार किया है गुड़गांव पुलिस ने। यह अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि है दोस्तों। मतलब कोई भी बैंक वाला किसी के नाम से फर्जी बैंक अकाउंट खोल रहा है और साइबर फ्रॉड करने वाले लोगों को बेच रहा है, और वो साइबर फ्रॉड करने वाले लोग लोगों की धोखे से फिल्म बनाकर ओएलएक्स पर उनको टटलूबाजी करके, उनके साथ फेसबुक पर फ्रॉड करके, ऑनलाइन होम डिलीवरी के नाम से फ्रॉड करके, मैट्रिमोनियल वेबसाइट के नाम से फ्रॉड करके, आपको फ्री जॉब, होम जॉब, आपका वर्क फ्रॉम होम के नाम से जॉब करके आपको ठग रहे हैं और उस बैंक अकाउंट में आपसे पैसा डलवा रहे हैं। वो बैंक अकाउंट किसी इनोसेंट आदमी के नाम से दर्ज है और उसका इस्तेमाल कर रहा है साइबर अपराधी। अब उसका अकाउंट खुलवाया किसने? वो बैंक के कर्मचारियों ने। तो बैंक के कर्मचारियों ने जिन्होंने अकाउंट खुलवाया उनके ऊपर भी अब कार्रवाई शुरू कर दी गई है, शुरू कर दी गई है, ठीक है। तो उनको इलाज करना अब शुरू कर दिया है। गुड़गांव पुलिस फुल एक्शन में है, इनका इलाज चल रहा है तरीके से। सबसे बड़ी बात, सबसे खुशी की बात यही है कि देखिए, किसी भी साइबर अपराध की सबसे बड़ी जड़ होती है fake SIM cards, fake bank accounts. अगर उनके ऊपर कार्रवाई हो रही है तो ये बेहद बहुत शुभ संकेत है।
आपको, हम सबको गुड़गांव पुलिस को सल्यूट करना चाहिए। आज वो ये कर रहे हैं, कल को और बड़ी कामयाबी उनको नसीब होगी। तो आप लोगों को डरने की जरूरत नहीं है, किसी को पैसे देने की जरूरत नहीं है। आप अपनी, अगर आपके साथ कोई भी साइबर अपराध होता है तो कंप्लेंट फाइल जरूर करवाएं। 1930 साइबर क्राइम का ये ऑफिशियल नंबर है। अगर आपके साथ कोई भी साइबर फ्रॉड होता है तो 1930 पे कॉल करके आप अपनी कंप्लेंट फाइल करवा सकते हैं। पुलिस आज नहीं तो कंप्लेंट पर कार्रवाई होगी, आज नहीं तो कल होगी, पर आपकी कंप्लेंट पर कार्रवाई होगी। आप अपनी जिम्मेदारी निभाते रहे। एक समय आएगा जब पुलिस निभानी। आज के इस वीडियो में इतना, मिलते हैं नया वीडियो लेकर नई जानकारी। जय।